आजकल पूरी दुनिया में एक ही चर्चा चल रही है कि रशिया और ukraine में युद्ध कब होगा, होगा भी या नहीं होगा, और अगर होगा तो कब होगा। ग्लोबली माहौल बिल्कुल अच्छा नहीं है। रशिया और ukraine को लेके वर्ल्ड वाइड tension बहुत ज्यादा बढ़ गई है। ये लड़ाई सिर्फ दो देशों की नहीं है, इसमें बहुत सारी कंट्रीज इन्वॉल्व हैं, इंक्लूडिंग सुपर पावर्स। अगर ये लड़ाई हुई तो worldwar 3 होगा। वर्ल्ड की पावरफुल और सुपर पावर कंट्रीज दो ग्रुप्स में बट गई हैं। तो एक तरफ है ukraine जिसके सपोर्ट में है यूनाइटेड स्टेट्स, यूरोपियन यूनियन और नेटो कंट्रीज, तो दूसरी तरफ है रशिया और जिसको खुला सपोर्ट कर रहा है चाइना। ईस्टर्न और नॉर्थ ईस्टर्न बॉर्डर्स पे मिलिट्री बिल्डअप बढ़ रहा है, टैंक्स और मिसाइल्स पूरी तरीके से रेडी हैं। रशिया ने 1,30,000 ट्रूप्स को डिप्लॉय किया है, तो दूसरी तरफ ukraine और यूरोप भी पूरी तैयारी कर रहे हैं। अगर ये वॉर हुआ तो कौन जीतेगा और कौन हारेगा ये तो वक्त ही बताएगा। लेकिन इंडिया के अगर न्यूज चैनल देख लो तो ऐसा लगता है अगले घंटे लड़ाई होने वाली है। पुतिन भी कंफ्यूज होंगे कि यार मैं अगर अटैक करूंगा तो मीडिया से पूछ लूंगा इंडिया की, हाँ भाई कर दें, चलो कर दो। ukraine और रशिया में जो ये विवाद चल रहा है, वॉर तक सिचुएशन आ गई है, इसकी पूरी कहानी समझने के लिए चलते हैं जरा पास्ट में। दरअसल ukraine 15 कंट्रीज समेत पार्ट था सोवियत यूनियन का, और जो कोल्ड वॉर लड़ रहा था अमेरिका और यूरोपियन कंट्रीज समेत सारी वेस्टर्न कंट्रीज। फिर 1991 में कुछ ऐसा हुआ कि सोवियत यूनियन कोलैप्स हो गया, टुकड़े हो गए, 15 देशों में बट गया। उन्हीं में से एक देश था ukraine, और उस समय ukraine के पास वर्ल्ड में थर्ड नंबर पे सबसे ज्यादा न्यूक्लियर वेपन थे। रशिया ने ukraine से कहा कि तुम्हारे पास जो ये न्यूक्लियर वेपन है ये तुम हमको दे दो, बदले में हम तुमको इकोनॉमिक एड, भरपूर फंडिंग देंगे, और फ्यूचर में अगर कभी लड़ाई वड़ाई हुई तो पूरी सिक्योरिटी और फुल सपोर्ट रहेगा। ukraine मान गया और 15-20 साल तक सब कुछ सही चला। लेकिन धीरे-धीरे करके russia ukraine पे अपना इन्फ्लुएंस बढ़ाता चला गया, और इसका नतीजा ये हुआ कि 2014 में ukraine को इन्वेड करके रशिया ने उसका एक पार्ट क्रीमिया अपने कब्जे में ले लिया। दरअसल वहीं से सारा विवाद चालू हुआ है। एक्चुअली ukraine में भी बड़ी प्रॉब्लम है। ukraine दो भागों में बटा हुआ है। ईस्टर्न ukraine जो है उसमें प्रो रशियंस रहते हैं जो रशिया के फेवर में है। दूसरी तरफ सेंट्रल और वेस्टर्न ukraine है उसमें प्रो यूरोपियंस रहते हैं जो यूरोपियन यूनियन और नेटो के फेवर में है, रशिया के अगेंस्ट है। पुतिन जो है ये ukraine को अभी भी रशिया का पार्ट मानते हैं और वापस उसे रशिया में मिलाना चाहते हैं। इसी कंसर्न में कुछ दिनों पहले इन्होंने एक 21 पेज का लंबा चौड़ा आर्टिकल लिख के डाला। ukraine एक इंडिपेंडेंट नेशन बने रहना चाहता है, इसलिए ये नेटो में जा रहा था। अब ये नेटो क्या है? नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। ये एक मिलिट्री अलायंस है कुछ कंट्रीज का, इसमें अमेरिका और यूरोपियन कंट्रीज आती हैं। इसे कोल्ड वॉर के दौरान बनाया गया था। नेटो चाहता है कि ukraine उसका मेंबर बन जाए। नेटो कंट्रीज का एक रूल है कि जो भी इनका मेंबर बन जाता है, अगर उसकी किसी भी कंट्री से लड़ाई होती है तो सारी नेटो कंट्रीज मिलकर उसे सपोर्ट करती हैं। रशिया नेटो के एकदम अगेंस्ट है, ये नहीं चाहता कि ईस्टर्न बॉर्डर के सभी देश इसके मेंबर बन जाएं। इससे रशिया चारों तरफ से घिर जाएगा और भविष्य में एक परमानेंट खतरा रशिया के लिए बना रहेगा। भारत दोनों में से किसी की तरफ नहीं है, ये तो बातचीत करके इनके झगड़े को सुलझाना चाहते हैं। लेकिन अमेरिका ये आग में घी डालने का काम कर रहा है। इनकी तरफ से रोज 3-4 ट्वीट आते हैं।
कि पुतिन कुछ बड़ा करने वाले हैं, कभी भी अटैक हो सकता है, ये लड़ाई होके रहेगी, जबकि ukraine और यूरोप शांत है। पुतिन का कहना भी है कि हमने अपने सोल्जर्स को पीछे ले लिया है और हम भी बातचीत करना चाहते हैं। वर्ल्ड में एनर्जी के दो सबसे बड़े सोर्स हैं, crudeoil और naturalgas. crudeoil आता है मिडिल ईस्ट से, जो हमेशा विवादों में ही रहता है, और naturalgas के सबसे बड़े प्रोड्यूसर और सप्लायर हैं अमेरिका और russia. ये दोनों एक दूसरे के बहुत बड़े राइवल्स हैं। russia बहुत ही चीप रेट पे naturalgas सप्लाई करता है जर्मनी को और यूरोप को। russia से नॉर्ड स्ट्रीम वन एक पाइपलाइन जा रही है russia टू जर्मनी और दूसरी जा रही है नॉर्ड स्ट्रीम टू russia से लेके यूरोप तक। अब अगर वॉर हुआ तो naturalgas की सप्लाई russia से रुक जाएगी और सबसे ज्यादा नुकसान होगा जर्मनी का और इनडायरेक्टली फायदा होगा इसका यूएस को। ये न्यूज आते ही वॉर की अमेरिका में naturalgas के प्राइसेस एकदम से शूटअप हो, इसीलिए जर्मनी इस वॉर में कोई पार्टिसिपेट नहीं कर रहा। उन्होंने बस 5000 हेलमेट्स भिजवाए हैं, जबकि दूसरी कंट्रीज नेटो और अमेरिका भर भर के हथियार सप्लाई कर रहे हैं। इवन जर्मनी के चांसलर russia गए हुए हैं बात करने के लिए। एक्चुअली अमेरिका नहीं चाहता कि यूरोप russia के करीब जाए, दोनों में naturalgas की सप्लाई बढ़े, एक्सपोर्ट इंपोर्ट और टूरिज्म बढ़े, इससे अमेरिका का भी नुकसान है। यूएस ने russia को धमकी दी कि अगर तुमने ukraine को इन्वेड किया तो हम तुम्हारे ऊपर बहुत तरह के सैंक्शंस लगा देंगे, naturalgas पे भी लगाएंगे। तो जर्मनी ने तुरंत कहा कि naturalgas पे भैया कोई सैंक्शन नहीं लगेगा। अफगानिस्तान वाले इवेंट के बाद यूएस की वर्ल्ड में रैंकिंग गिर गई है, पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस काफी कम हो गया और russia में जो बाइडन को स्ट्रॉन्ग प्रेसिडेंट नहीं मानते और अमेरिका में डोमेस्टिक प्रॉब्लम बहुत चल रही है, इन्फ्लेशन हाई पे है, रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ रहे हैं और अनएम्प्लॉयमेंट भी।